लाख हपिलों के बावजूद नहीं मानने वाले तता कर्फ्यू का सरासर उलंगन कर सडकों पर घूमने वालों की अब पुलीस ने धुनाई शुरू करती है उलेकनिया है कि सरकार के कोरोना के बड़ते प्रभाव को देखती हुए तता धारा 144 के बावजूद सडक पर लोगों की बड़ी संख्या में घूमने के कारण राज्यभर में कर्फ्यू लगा दिया है लेकिन इसके बावजूद भी पबलिक है की मानती नहीं ऐसे लोगों को पुलीस ने सबक सिखाना शुरू कर दिया है कैस्तानों पर शड़क पर बिना किसी कारण घूमने वालों की पुलीस द्वारा अब सुताई शुरू हो चुकी है दर्शको संचार बंदी का आज का यह तिसरा दीन है इस समय में इनविसेन की टीम बर्डी के गांधी पुतली के पास में खड़ी है आप देख सकते कि इस समय में साड़े दस बच चुके है साड़े दस बचने के बावजूद भी लोगों का घर से आना जाना लगातार जा रही है आप देख सकते कि लोग इस कदर जा रहे है और चारों और पुलीस फैल चुकी है और जो जो आ रहा है उनसे पुछताच की जा रही है मीडिया कर्मी भी बड़ी संक्या में यहां पे है पुलीस भी है महिला पुलीस भी है जेंट्स पुलीस भी है आप देख सकते कि उदर जैसे वो दूप यह वहां से भी आने वाले लोगों से पुलीस पुछताच कर रही है कुछ ऐसी भी देखने में आया है कि जो नहीं मान रहे थे उन्हें पुलिस ने उट बैठक भी उनसे निकाल ली है कहने का ताथ पर यह है कि 144 धारा पलिसी लगी है संचार बंदी एक कर्फ्यू जो लगाए उस अगर कर्फ्यू का अमल नहीं लोग करते हैं तो अब लोगों की खैर नहीं क्योंकि आप शामत आने वाली है क्यो बता दियू कि अब तक के पूरे देश में 500 से उपर मरीज पॉजिटिव पाए गये है जिनका इलाज जारी है तो वहीं राज्य की यदि बात किया जाए तो 100 से भी उपर का हाकड़ा पहुंच चुका है और जहां नाकपुर की बात है तो चार जो पॉजिटिव मरीज जो थे उनकी जांच परताल करने में अब कुछ अच्छा ये लग रहा है कि दो उसमें जो लोग थे पॉजिटिव उनका जब जाएंच परताल की तो उसमें दो लोग निगेटिव पाए गया यह अच्छी बात मिली है जबकि अभी नाकपुर में दो पॉजिटिव होने की और दिरे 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 यह आकड़ा बढ़ता ही जाएंगा क्योंकि लोग नहीं मान रहे हैं लोग घर से बाहर निकल रहे हैं ऐसे में पुलिस को भी एक सरकस करना पड़ रहा है मगर पुलिस के डंडे के आगे लोग भी जुकते वे नदर आ रहे हैं अब देख सकते के किया जा रहा है जो लोग नहीं मान रहे हैं उनको पुलिस अपने डंडे से मनवा रही है लेकिन एक बात तो सच है कि सबोने घर रहना चाहिए क्योंकि 144 की धारार करो कोरोना वारत जिस प्रकार से अपने पाउँ पसार रहा है सबको अपने आगोश में लेने के लिए तैय कोरोना वारस जाएगा नहीं और लोगों में जन्य जाकरती होगी नहीं क्योंकि जिस प्रकार से इटली में हम देखते हैं कि हजारों की तादार में लोग कीड़े मकोड़े जैसे मर रहे हैं यहीं स्थितिया नाकपूर में भी आ सकती है लोगों ने अवरनेस और लोगों जागरूत होना बेहर जरूरी है नाकपूर के इस बल्डी पुलिया से क्यामेरा परसन मोहड के साथ संजेई मीरे इन बीसे न्यूज नाकपूर